तो चलिए अब आपको हम बताते हैं फिलाल किसान आंदोलन पर क्या इस्थती है ग्राफिक्स के जरीया आपको हम समझाते हैं सरकार ने कानून डेड़ साल तक टालने का प्रस्ताव दिया है देखे ग्राफिक्स में बरकरार है टकराव 11 दिन की बात होनी है सरकार क्या कहती है कानून डेड़ साल तक टालने का प्रस्ताव है किसान नहीं मान रहे कमिटी बना कर चर्चा हो सरकार कह रही है प्रस्ताव मंजूर नहीं है किसानों को साफ तोर पर किसानों ने मीटिंग के बाद कह दिया अब सरकार का कहना है कि आंदोलन खत्म हो आंदोलन जारी रहेगा अलगतार किसान इस पर अडे हुए है ट्रक्टर परेड रोकी जाए ये सरकार के तरफ से कहा जा रहा है लेकिन ट्राक्टर परेड होकर रहेगी, ये किसान कह रहे हैं, दिल्ली के बाहर हो परेड, सरकार कह रहे हैं, लेकिन दिल्ली में ही वो परेड करने पर अड़े हुए हैं, इस बीच केमपी एक्स्प्रेस वेपर सरकार ने पर साथ दिया कि आप महा पर कर लीजे परेड, लेक आक्टर राली को लेकर किसान अड़े हुए हैं दिल्ली पुलिस उन्हें मनाने की हर्दम कोशिश कर रही है केमपी एक्सप्रेस पर परेड निकालने का सुझाव भी दिया लेकिन किसान दिल्ली में एंट्री पर ही अड़े हुए हैं 26 जनवरी की किसान परेड के लिए चल पड़े बर्नाला से ट्रैक्टर परेड के लिए किसान दिल्ली को रवाना हो चुके हैं लुध्याना से किसान अपना-पना ट्रैक्टर लेकर आ रहे हैं तरन-तरन से ट्रैक्टरों का रेल आगे बढ़ रहा है अमरित सर के किसान भी ट्रैक्टर पर सवार होकर आ रहे हैं दावाया ऐसे एक लाख से ज्यादा ट्रैक्टर के साथ दिल्ली में विना गणतंत्र दीवस की परेड में व्यावधान डाले किसान भी अपना गणतंत्र प्रदर्शन करना चाहते हैं तो 26 जनवरी को क्या होगा दिल्ली के नक्षे पर आंदोलन क्या ट्रैक्टर परेड के नक्षे कदम पर आगे बढ़ेगा या टकराओ थमेगा इसलिए किसान संगठन और तीन राज्यों उत्तर प्रदेश हरियाना दिल्ली के पुलिस अधिकारियों ने तीसरी बार बात चीत की क्या बात हुई आज तक समवाध्दाता हिमांशु मिश्रा को मिली जानकारी के होतावे पुलिस ने तीन प्रस्ताव रखे पहला किसान के MP Express Way पर रैली निकालने जैसे पहले भी निकाल चुके है कोई जगा तै कर ले कुछ किसान पहचान के साथ उसमें शामिल हो और तीसरा सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ट्रैक्टर परेड को रद्द कर दे किसान दिल्ली में आउटर रिंग रोड पर ट् पश्ट कर दिया है कि देश भर से जो किसान आ रहे हैं वो 26 जनवरी को गणतंत्र की इज़्जत बनाने को तिरंगे की शान बढ़ाने को अपनी राष्टिय राजधानी के अंदर आकर ही परेड करेंगे इसको हम लोग जो है पूनतिया सुचारू रूप से चलाएंगे और इसमें हमारा कोई बादा ना है यह हमारा एक कमिटमेंट है। देड़ सल्प के लिए बिस चर्चक चालू रखना का ऐसे ना जाते यह किसान ऐसे ही कहाँ चला जागा इसे निम्टा कर चलागा। तो अब सवाल यह कि जो किसान पंजाब से एक ट्रैक्टर के पीछे तीन तीन ट्रैक्टर बांग कर डीजल का पैसा बचाते हुए परेट करने आ रहे हैं। जो किसान एक ट्रैक्टर पर दो ट्रॉली में दो और ट्रैक्टर लात कर लिए चले आ रहे हैं। सब्सक्राइब करना ना भूले।